हाई आज मैं आपको 3D parametric model parametric scripting format में कैसे convert करेंगे इसके बारे में बताने जा रहा हूँ आए जानते हैं इस process को इस वीडियो के माधियम से सबसे पहले Archicent open करें इसके बाद 3D model open कर ले आए भी करेंगे बाहा हूँ आए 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 झाल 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 उल झाल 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 वाज फिर फाइल में जाएं फिर लागदेरी एन अब्जेक्ट में जाकर नियो अब्जेक्ट स्लेट करें इसके बाद 3D मॉडल को स्लेट करें फिर इसे नियो अब्जेक्ट में ड्रैक कर लें जैसा कि आप यह वीडियो में भी देख सकते हैं इसे नियो अब्जेक्ट में जाएं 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 क्रिप्या इस चानल की सदस्यता लें और इस वीडियो को पसंद करें अगर आपके पास वीडियो के लिए कोई सुझाव है तो क्रिप्या टिप पनी करें क्रिछान क्रिप्या क्रिप्या याएं क्रिप्या